एवरीवन, आप सभी का MAHAPRAGYA COLLEGE के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम वापस B.SC BEd third year और B.SC third year की QUANTUM MECHANICS की क्लास लेकर आए हैं। B.SC BEd third and B.SC third year दोनों की ये QUANTUM MECHANICS की क्लास है। QUANTUM MECHANICS की पार्ट नंबर 16 लेकर आए हैं, ठीक है। पीछे वाले पार्ट में अपन ने पढ़ा था हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है कि हाइजेनबर्ग ने यह बताया था कि अगर आपके पास कोई भी पार्टिकल हो या कोई भी ऑब्जेक्ट हो तो उसको अगर अपन एक साथ अगर अपन उसकी उसकी पोजीशन और उसका अगर अपन मोमेंटम बताना चाहे, यानी हिंदी में अपन इसको ऐसे समझेंगे कि किसी भी क्षण किसी वस्तु की स्थिति तथा संवेग दोनों का एक साथ मापन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद उसने ये बताया कि अगर स्थिति में चेंजेस डेल एक्स हो रहा है, उसने अपने फॉर्मूले में क्या बताया कि अगर स्थिति में चेंजेस, स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स हो और संवेग में अनिश्चितता क्या हो, डेल पी हो, मतलब अनिश्चितता का मतलब होता है उस मान में परिवर्तन, ठीक है। स्थिति में परिवर्तन क्या हो जाएगा डेल एस और संवेग परिवर्तन क्या है डेल एक्स, इन दोनों का गुणनफल कभी भी एच क्रॉस अपॉन टू से कम नहीं होगा। ये मैथमेटिकली इसका कॉन्सेप्ट था जो मैंने आपको क्लास नंबर 15 के अंदर बता दिया, ठीक है। जब आपका आएगी तब आप उसको देख लेना। इन दोनों का गुणनफल कभी भी एच क्रॉस अपॉन टू से कम नहीं होता है, ठीक है। आज अपन पढ़ेंगे इसके एप्लीकेशंस, इसके अनुप्रयोग थे वो कि, किस प्रकार काम किया। तो अपन अनुप्रयोग पढ़ने से पहले कल मैंने आपको एक चीज़ और भी बताई थी कि सभी जगह अपन इसी का रोल करेंगे, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन आएगी जहां पर इन दोनों का गुणनफल, इसका मतलब क्या हो गया, लगभग बराबर है, बराबर लेंगे अपन और एच क्रॉस अपॉन टू, और कुछ ऐसी कंडीशन आएगी जहां पर अपन एच क्रॉस भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कॉन्स्टेंट मान है आपका, जो मान आपका नियतांक चल रहा है वो है एच क्रॉस, और एच क्रॉस किसके बराबर होता है, एच अपॉन टू पाई के बराबर होता है, ठीक है। ये चीज़ अपन ने देख ली। तो आज अपन पढ़ेंगे इसके अनुप्रयोग, ठीक है। तो आज आपका टॉपिक होगा हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत के अनुप्रयोग। तो आइए, अपना टॉपिक हो गया अनिश्चितता सिद्धांत के अनुप्रयोग। अनिश्चितता सिद्धांत के क्या है अनुप्रयोग, application of uncertainty principle, application of uncertainty uncertainty principle, ठीक है, पहला होगा अलग अलग देखो, हाइड्रोजन अपने को क्या पढ़ना है, अनिश्चितता सिद्धांत के अनुप्रयोग पढ़ना है, यानी अनिश्चितता सिद्धांत के अनुप्रयोग, एप्लीकेशन ऑफ अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, अनिश्चितता सिद्धांत के क्या क्या अनुप्रयोग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुप्रयोग है QUANTUM MECHANICS के अंदर। B.SC third year वालों को बहुत बार आप क्वेश्चन पूछा है, पाँच साल का पेपर उठा के देखना। तो आई थिंक आप बीएड, आई थिंक क्या आएगा बीएड वालों के, क्योंकि बीएड वालों के क्या इस साल पेपर नहीं हुआ, जैसा आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो श्योर है आपके अगला जब भी पेपर आप जब दोगे अगला पेपर आपके तो एग्जाम में आएगा, कोई सा भी पूछ सकते हैं। जैसे पहला इसका है कि नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व, okay, non extens non existence of electron in nuclear atom. मतलब नाभिक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, अपन ने बोर मॉडल पढ़ा था कि नाभिक के चारों इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, कंटिन्यू गति करते रहते हैं, तो उनका कोई पर्टिकुलर अस्तित्व नहीं होता है, एक जगह फिक्स नहीं होंगे। तो वही अपने को देखना है कि, तो आपको क्वेश्चन ऐसे पूछते हैं एग्जाम आप देखना, मैंने देखा हुआ है कि अनिश्चितता सिद्धांत के अनुप्रयोग से बताइए कि नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व होता है, इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो पहला आपका अनुप्रयोग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, नाभिक में, नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व, नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व, कोई पर्टिकुलर उनका अस्तित्व नहीं होता है, ठीक है, नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व, जिसको अपन इंग्लिश में बोलेंगे non existence E X I S T E N C E of electron, of electron in nuclear atom, of electron in nucleus. ये हो गया आपका इंग्लिश में नाम। इंग्लिश और हिंदी दोनों लिखनी पड़ती क्योंकि दोनों प्रकार के बच्चे हैं, ठीक है। तो नाभिक में इलेक्ट्रॉनों का अनस्तित्व क्या होता है, non existence of electron in nucleus atom. तो अपन इसके अंदर लिखेंगे हिंदी के अंदर कि माना कि, है ना, आपका टॉपिक स्टार्ट, आपको क्या लिखना है, जैसे आपको अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले तो आपको इसके अंदर क्या लिखना है कि माना कि परमाणु के नाभिक में, माना कि परमाणु के नाभिक में इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, सभी को पता है इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। परमाणु के नाभिक के अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो माना कि परमाणु के नाभिक में इलेक्ट्रॉन स्थित है, उपस्थित है नहीं, स्थित है, मतलब परमाणु के नाभिक में इलेक्ट्रॉन क्या है आपके पोजीशन के रूप में वहां पर स्थित है। हम जानते हैं, वी नो डेट, हम जानते हैं नाभिक की त्रिज्या जो रेडियस होती है आर लगभग होती है पाँच फर्मियोन। नाभिक की त्रिज्या लगभग कितनी होती है अपने पास, पाँच फर्मियोन की होती है। जनरली बताया नाभिक जो अपना होता है ना, आपने पढ़ा हुआ है, सर्कुलेशन गोला होता है, उसकी रेडियस लगभग पाँच फर्मियोन, या यूँ कहे तो पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। एक फर्मियोन दस की घात माइनस पंद्रह मीटर के बराबर होता है जी, आपको पता है, ठीक है। मतलब एक मीटर बराबर दस की घात माइनस पंद्रह फर्मियोन। अपन लिखते हैं ऐसे, एक मीटर बराबर क्या होता है, दस की घात माइनस पंद्रह फर्मियोन। तो अगर फर्मियोन में दे रखा आपको तो मीटर में बदलना तो क्या हो जाएगा, तो पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह, ये चीज़ अपने को बतानी है, ठीक है। दस की घात पंद्रह होता है, ठीक है, इस हिसाब से ऐसा आएगा। तो अपन इसको लिख सकते हैं आगे, नाभिक की त्रिज्या लगभग अपने को दे रखी है पाँच फर्मियोन की होती हैं। यदि आगे देखिए आप, यदि नाभिक में इलेक्ट्रॉन है, नाभिक में इलेक्ट्रॉन है, यदि नाभिक में इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन किस स्थान पर, यदि नाभिक में इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन किस पोजीशन पर, किस स्थान पर है, यह अनिश्चितता है। इसका कोई पर्टिकुलर अपने को ध्यान नहीं है ना। थोड़ी एक बार मैं थ्योरी लिख देता हूँ फिर आपको समझाता हूँ। तो यह क्या है अपने पास, अनिश्चितता है। अगर नाभिक में इलेक्ट्रॉन है तो आपका इलेक्ट्रॉन किस स्थान पर है, अतः उसकी स्थिति में अनिश्चितता या इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स बराबर आर बराबर पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। ये अपने मान लिख दिया कि उसकी स्थिति में अनिश्चितता कितनी हो जाएगी, डेल एक्स बराबर आर बराबर पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। आइए देखिए अपने क्या किया, पॉइंट टू पॉइंट देखिए। आपको पता है नाभिक को अपन इस प्रकार रिप्रेजेंट करते हैं, नाभिक आपका इसके अंदर यहाँ होता है, तो यानी इसकी यहाँ तक रेडियस आर बराबर कितनी होती है, पाँच फर्मी। आर बराबर कितनी होती है रेडियस इसकी, पाँच फर्मी होती है, ठीक है, आर बराबर पाँच फर्मी, ओके। और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन चारों तरफ स्थित है ऐसे, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नाभिक के, आपको पता है नाभिक के चारों ओर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो अपन यही लिखा देखो कि माना कि परमाणु के नाभिक में इलेक्ट्रॉन स्थित हैं और हम जानते हैं कि नाभिक की त्रिज्या आर बराबर पाँच फर्मियोन, आर बराबर पाँच फर्मियोन होती है। यदि नाभिक में इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन किस स्थान पर है, ये अनिश्चितता है, मतलब इसकी कोई पर्टिकुलर अपने को जानकारी नहीं। तो अतः अपन ने ये मान लिया कि इलेक्ट्रॉन की जो पोजीशन है ना भाई, ये रेडियस का मतलब ही क्या है, स्थिति, इसके अंदर हो सकते हैं आपके इलेक्ट्रॉन, मतलब इस पूरे गोले के अंदर आर बराबर इस त्रिज्या के अंदर रिप्रेजेंट हो सकते हैं। तो अपन ऐसे बता सकते हैं कि अतः इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स बराबर आर के बराबर होगी, लगभग कितनी हो सकती है, पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। यहाँ तक ठीक है। अब वापस आगे आइए, टॉपिक आपका वही चल रहा है, अपन इसको मिटा लेते हैं ना, अनिश्चितता सिद्धांत का अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं अपन। आगे इसमें क्या लिखेंगे, वही पॉइंट टू पॉइंट आगे कि लेकिन हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से, लेकिन हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से इलेक्ट्रॉन के संवेग में, ये तो स्थिति में हो गई भाई, स्थिति में अनिश्चितता ये हो सकती है, तो अपने को संवेग में भी बताना है। तो हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से इलेक्ट्रॉन के संवेग में न्यूनतम, सबसे कम से कम कितनी हो सकती है ना, इलेक्ट्रॉन के संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता, इलेक्ट्रॉन के संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता हो जाएगी। आइए मैं इधर बताता हूँ आपको, फॉर्मूला होता है del x del p is equal to h cross upon two, लगभग ये मान किसके बराबर होता है, del x del p h cross upon two के बराबर, ठीक है। या डेल पी मिनिमम, संवेग में अपने को मिनिमम देखनी थी, हो जाएगा आपका h cross upon two del s, ये होगा। डेल एक्स को अपन इधर भेज देंगे तो h cross upon two del x हो जाएगा, या अपने पास वापस हो जाएगा डेल पी मिनिमम बराबर h cross upon two into h cross का मान भी कितना होता है one point zero five four into ten to power minus thirty four, पीछे लिखा चुका हूँ मैं इसको बार बार मान, ठीक है। टू इंटू डेल एक्स का मान कितना आया, पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह, ये सब के मान अपन ने रख दिए, ठीक है। और इसको सोल्व किया अपने पास तो हो गया डेल पी मिनिमम, जो संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता आ गई अपने पास, वो आई one point zero five four, one point zero five four into ten to power minus twenty kilogram metre per second, ठीक है। ये अपने पास संवेग में अनिश्चितता इतनी आ जाती है। इसको बना लीजिए आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट। यहाँ तक देखिएगा आप, कोई दिक्कत नहीं है। अपन ने देखा स्टार्टिंग में कि नाभिक के अंदर इलेक्ट्रॉन है तो आपका इलेक्ट्रॉन किस स्थान पर है वो अपने को पता नहीं है, तो अपन ने ये मान लिया कि जो वो गोलाकार उसकी जो रेडियस होती है पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर, उसके अंदर अपना नाभिक की स्थिति की अनिश्चितता हो सकती। तो अपन ने डेल एक्स कितना मान लिया, डेल एक्स हो गया आपका पाँच इंटू दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। अब अपनी स्थिति में अनिश्चितता आ गई तो अपन संवेग में भी बता सकते हैं, लेकिन हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से इलेक्ट्रॉन के संवेग में जो कम से कम न्यूनतम अनिश्चितता कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी आपको पता उसी के फॉर्मूले से, मैथमेटिकल जो उसका कंसेप्ट था ना, डेल एक्स डेल पी, वो लगभग बराबर होता है एच क्रॉस अपॉन टू के। या यूं कहे तो अपने को डेल पी निकालना है जो सबसे न्यूनतम आएगा, तो डेल एक्स का आपका इधर चला गया h cross upon two del x, ठीक है। तो एच क्रॉस का मान कितना होता है one point zero five four into ten to power minus thirty four और टू इंटू डेल एक्स का मान ये, तो संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता कितनी आ गई अपने पास one point zero five four into ten to power minus twenty. बस टॉपिक अपने ऐसे ही सोल्व होते हैं। देखो फिजिक्स का मतलब ही क्या है, कोई थ्योरी नहीं, मैथमेटिक्स के थ्योरी के साथ मैथमेटिक्स के गुणा भाग नंबर वो सारे एक साथ चलते रहते हैं, ठीक है। अब आइए आगे अपन चलते हैं। चूंकि नाभिक में इलेक्ट्रॉन का संवेग न्यूनतम है, नाभिक में इलेक्ट्रॉन का संवेग क्या है, मिनिमम है। <coughs> नाभिक में इलेक्ट्रॉन का संवेग न्यूनतम है, अतः आइंस्टीन के, अतः आइंस्टीन के एक संबंध आया था अपने पास, आइंस्टीन के संवेग ऊर्जा संबंध से इलेक्ट्रॉन की मिनिमम एनर्जी, न्यूनतम ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन की न्यूनतम ऊर्जा का फॉर्मूला होता है अपने पास पीछे आया हुआ है कि ई स्क्वायर बराबर P square C square plus M zero square C four. ये अपन ने कर रखा है, मैंने आपको क्वेश्चन भी सोल्व किया है कि इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, संवेग और विराम द्रव्यमान के अंदर ये संबंध होता है। तो यहाँ पर ऊर्जा मिनिमम होगी तो अपन लिख सकते हैं यहाँ पर ई स्क्वायर मिनिमम, तो संवेग भी यहाँ पर मिनिमम है। नाभिक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है बहुत ही धीरे धीरे गतिशील होते हैं, तो इसका मतलब उनका संवेग भी क्या हो गया आपका मिनिमम हो गया, ठीक है। या अगर आप ई मिनिमम निकालो तो आपका एंड रूट में हो जाएगा P square minimum C square plus M zero square C four. इधर आपका मान क्या हो जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा, ठीक है। अब एक चीज़ आप नोट करना, ये है ना, ये आपकी गतिज ऊर्जा को रिप्रेजेंट करती है। कैसे, मैं ऐसे आपको जनरली समझाता हूँ, इधर आपको लिखने की जरूरत नहीं है ना, मैं नॉर्मल चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अपन ने पहले फॉर्मूला देखा था जो एनर्जी होती ना वो गतिज ऊर्जा plus M C square. Einstein ने एक अपना संबंध बताया कि इलेक्ट्रॉन की जो टोटल एनर्जी होगी वो उसकी गतिज ऊर्जा प्लस उसके जो उसका संबंध होता है आइंस्टीन ऊर्जा संबंध एम सी स्क्वायर के बराबर होती है, ठीक है। तो इसी की जगह अपन ने क्या लिखा, ई बराबर पी सी। ये पी सी क्या होगी, पी सी प्लस, इसने ऐसे पूरा सोल्व किया, एम अगर आपका विराम द्रव्यमान है तो एम जीरो सी स्क्वायर हो गया, ठीक है। अगर आप इसका स्क्वायर करोगे तो ई स्क्वायर बराबर P square C square plus M zero square यहाँ पर क्या जाता है सी फोर। बस यही चीज़ इसने यहाँ पर की। तो मतलब ये मान किसके बराबर हो गया आपका, काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो गया। ध्यान रखना, मैं भी सीधा लिखूंगा, लेकिन आया कैसे मैंने आपको इस प्रकार एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। तो आइए अपन ने क्या देखा कि संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता ये होगी, तो मतलब फिक्स दिमाग में रखना है कि नाभिक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है उसकी संवेग में हमेशा न्यूनतम संवेग होता है, तो उसकी अनिश्चितता भी क्या होगी, न्यूनतम होगी। तो इस कंडीशन में नाभिक के इलेक्ट्रॉन का संवेग देखिए आप, नाभिक के इलेक्ट्रॉन का संवेग न्यूनतम है, तो अतः आइंस्टीन के संवेग ऊर्जा संबंध से इलेक्ट्रॉन की जो कब सबसे कम एनर्जी, सबसे मिनिमम एनर्जी होगी ई स्क्वायर मिनिमम बराबर P square C square plus M zero square C four. ये अपने सोल्व कर रखा है, या इसका अपन अंडर रूट लिया तो ई मिनिमम बराबर आपका पास वैल्यू ऐसा आ गई, ठीक है। अब अपन आगे करते हैं, आगे क्या हो जाएगा, आपकी कुछ वैल्यू चेंज होगी। यहाँ पर जो ये है ना विराम ऊर्जा, ये इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा है, एम जीरो जब इलेक्ट्रॉन आपका रुका हुआ तब उसका मास है, विराम मास है। तो अपन ऐसे लिख सकते हैं आगे, चूंकि इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा चूंकि इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा एम जीरो सी स्क्वायर बराबर zero point five one mega electrovolt, electron की विराम ऊर्जा कितनी होती है, zero point five one mega electrovolt, ये इतनी होती है, जो कि जो कि काइनेटिक एनर्जी की तुलना में नगण्य है, जो कि गतिज ऊर्जा की तुलना में क्या है, नगण्य है। गतिज ऊर्जा का मान बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। देखिएगा आप, ये मान रहा आपका काइनेटिक एनर्जी, मैंने आपको पहले ही बताया, ये उसकी इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा है, एम जीरो सी स्क्वायर। विराम ऊर्जा का मतलब क्या होता है, एम जीरो सी स्क्वायर, इसका स्क्वायर हो रहा है, ठीक है। विराम ऊर्जा का क्या हो रहा है यहाँ पर, स्क्वायर हो रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पर आई, देखिए आप, एम जीरो सी स्क्वायर बराबर लगभग कितना होता है, zero point five one mega electronvolt, जो कि काइनेटिक एनर्जी की तुलना में बहुत कम होता है। अब इसका स्क्वायर हो रहा है, आप अगर इसका स्क्वायर करोगे तो और मान आपका कितना जीरो पॉइंट जीरो जीरो हो जाएगा, तो बहुत ही कम हो रहा है। तो अपन लिख सकते हैं कि अतः जो आपका P square minimum C square है वो बहुत ही ज़्यादा होगा किससे, M zero square C four. ये है ना, ये वाला मान, ये वाला मान आपका बहुत कम होगा किससे, पी स्क्वायर मिनिमम से, ठीक। तो अपने पास फाइनली यहाँ से इक्वेशन क्या बन जाएगी, ई मिनिमम बराबर under root P square minimum C square, ठीक है। अब अंडर रूट अपन हटा सकते हैं, दोनों वैल्यू की क्या लग रहा है यहाँ पर, स्क्वायर लग रहा है, तो स्क्वायर से अपन अंडर रूट हटाएंगे तो आपके पास जो इलेक्ट्रॉन की न्यूनतम एनर्जी होगी वो कितनी हो गई, पी मिनिमम सी। अब दोनों का अपने को मान पता है कि जो संवेग में जो न्यूनतम मान आया वो कितना आया और सी का मान कितना होता है, तो अपन रखेंगे यहाँ पर, तो आपके पास इक्वेशन हो जाएगी ई मिनिमम बराबर ये कितना आया one point zero five four into ten to power minus twenty. संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता कितनी आई one point zero five four into ten to power minus twenty into तीन इंटू दस की घात आठ, ये मान रख दिया अपन ने। जो इलेक्ट्रॉन की अपन न्यूनतम एनर्जी देख रहे हैं भाई, इस इलेक्ट्रॉन की न्यूनतम एनर्जी कितनी होती है, तो ई मिनिमम बराबर पी मिनिमम इंटू सी, तो ई मिनिमम बराबर पी मिनिमम संवेग में न्यूनतम अनिश्चितता आपने पहले देख ली one point zero five four into ten to power minus twenty into C का मान है तीन इंटू दस की घात आठ, ठीक, यहाँ तक ठीक है। अब आगे आइए, इसी को अपन सॉल्व करते हैं, बस ये हो गया दो तीन लाइन का और अपना। इसको आप सोल्व करोगे तो ये आएगा आपके पास ई मिनिमम लगभग 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट। मतलब इलेक्ट्रॉन को अगर नाभिक के अंदर फ्रीडम रूप से, स्वतंत्र रूप से रहना है तो न्यूनतम एनर्जी कितनी होनी चाहिए, न्यूनतम एनर्जी होनी चाहिए 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट। इतनी होगी तो इलेक्ट्रॉन उसके अंदर रह पाएगा, ठीक है। बस ये आपका टॉपिक कंप्लीट है। अब अपन कुछ लैंग्वेज लिखेंगे, यहाँ पर लैंग्वेज लिखेंगे अपन यहाँ पर कि अर्थात यदि इलेक्ट्रॉन नाभिक में स्थित हैं, अर्थात यदि इलेक्ट्रॉन नाभिक में स्थित है तो इसकी न्यूनतम ऊर्जा, तो इसकी न्यूनतम ऊर्जा जो मिनिमम एनर्जी है 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट की कोटि की होनी चाहिए, 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट की कोटि की होनी चाहिए। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक के अंदर स्थित है तो उसकी इतनी तो होनी चाहिए। परंतु प्रैक्टिकल रूप से देखा गया, परंतु प्रयोगों से यह पाया गया, परंतु प्रयोगों से यह पाया गया, प्रैक्टिकल रूप से जब इसको देखा, प्रयोगों से यह पाया गया कि नाभिक जब भी विखंडित होता है, प्रयोगों से यह पाया गया कि नाभिक जब भी विखंडित होता है, जब भी विखंडित होते हैं, प्रयोगों से यह पाया गया कि नाभिक जब भी विखंडित होते हैं तो उनसे प्राप्त इलेक्ट्रॉन की, तो उनसे प्राप्त इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 2 से 3 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट की कोटि की होती। बस ये थ्योरी होगी। देखो पूरा जैसे मैंने लिखा है आपको वैसे के वैसे ही लिखना, बुक्स में बहुत लेंथी दे रखा है, आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि क्वेश्चन पूछते हैं आपको, इसलिए लिखाना भी जरूरी है क्या क्या चीज़ें अपने को निकालनी। पहले अपन ने देखा इलेक्ट्रॉन नाभिक के अंदर स्थित है तो उसकी स्थिति कोई पर्टिकुलर फिक्स नहीं होती, ठीक है। तो मान लिया उसकी स्थिति में अनिश्चितता उस नाभिक की त्रिज्या पर डिपेंड करेगा। फिर अपन ने निकाल लिया कि संवेग में अनिश्चितता हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से, क्योंकि अपना टॉपिक सोल्व करना है अनिश्चितता सिद्धांत का अनुप्रयोग है, ठीक है। तो फिर अपन ने उसके वो कंडीशन देखी और वो कंडीशन देखने के बाद अपने संवेग में न्यूनतम आ गया। फिर अपन ने देखा कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का संवेग न्यूनतम है तो उसकी एनर्जी भी न्यूनतम होगी, तो न्यूनतम एनर्जी अपन ने पूरा सोल्व किया और न्यूनतम एनर्जी का मान आया अपने पास 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट कोटि का। मतलब यही मैंने यहाँ पर थ्योरी लिखी, अगर आपका इलेक्ट्रॉन नाभिक के अंदर अच्छे से स्थित होता है तो उसकी एनर्जी लगभग कितनी होनी चाहिए, 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट की कोटि की होनी चाहिए। लेकिन प्रैक्टिकल रूप से देखा गया है कि नाभिक जब भी विखंडित होता है, अपन उसके अंदर पढ़ेंगे न्यूक्लियर के अंदर नाभिक का विखंडन किस प्रकार होता है। नाभिक जब भी विखंडित होता है तो उससे जो भी इलेक्ट्रॉन प्राप्त होते हैं उनकी ऊर्जा यही होती है। होनी कितनी चाहिए, 20 मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट लगभग होती कितनी, 2 से 3 के लगभग ही होती है, इसलिए इनका कोई पर्टिकुलर अस्तित्व नहीं होता है। तो आप आगे एक लाइन और लिख देना कि अतः स्पष्ट है कि नाभिक में इलेक्ट्रॉन का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है। It's very very important topic है, बहुत बार पूछा गया आपको। आगे आप लाइन लिख लेना, आप अतः स्पष्ट है कि नाभिक में इलेक्ट्रॉन का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है, ठीक है। ये आपका हो गया पहला अनुप्रयोग। अब अपन करते हैं सेकंड अनुप्रयोग। इसका सेकंड अनुप्रयोग है आपका हाइड्रोजन परमाणु की मूल ऊर्जा स्तर का आकलन। H2 परमाणु है उसकी मूल ऊर्जा स्तर का आकलन भी इसी से करते हैं अपन।
ठीक है, सेकंड हो जाएगा आपका सेकंड अनुप्रयोग, H2 परमाणु की, हाइड्रोजन परमाणु की मूल ऊर्जा स्तर का आकलन। मूल ऊर्जा स्तर होती है ना ground level, ground energy level, उसका अपने को आकलन करना है, यानी ground state energy of hydrogen atom, ground state, ground state energy of hydrogen atom. ठीक है, ये इसको अपने को प्रूव करना है। हाइड्रोजन परमाणु की मूल ऊर्जा अवस्था का आकलन। भाई मूल ऊर्जा अवस्था होती है ना लगभग माइनस तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रोवोल्ट होती है। हाइड्रोजन परमाणु की जो ग्राउंड स्टेट एनर्जी होती है माइनस तेरह पॉइंट छः, अपन ने देखा हुआ है, बोर मॉडल पढ़ा ना, बोर मॉडल में आया अपने पास न्यूनतम एनर्जी जो होती है हाइड्रोजन परमाणु की वो ई वन बराबर माइनस तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रोवोल्ट। आप पीछे सोल्व कर दीजिए, बोर का मॉडल निकालिए, अभी अपन ने QUANTUM MECHANICS के अंदर पढ़ा है। तो ये मान अपने को हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत से निकालना है कि वास्तव में ये होता है या नहीं होता है। ठीक है, तो चलो आइए करते हैं इसको। तो अपन लिखेंगे सबसे पहले माना H2 परमाणु के मूल अवस्था में, H2 परमाणु के मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉन स्थित है, उसकी मूल एनर्जी होती है ना, ऐसे देखो वो भी अपन ने पढ़ा, ग्राफ बढ़ता गया, इसके ऐसा बढ़ता गया अलग अलग। ये पहले स्टेट, यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा बहुत कम होती, जैसे जैसे कक्षा बढ़ती गई इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा भी क्या होती गई, बढ़ती गई, वो अपन ने देखा था। तो जो मूल कक्षा है उसमें इलेक्ट्रॉन स्थित है तथा उस स्तर की त्रिज्या आर है तथा उस स्तर की त्रिज्या क्या होगी अपने पास स्मॉल आर है। ठीक है, उस स्तर की त्रिज्या आर है। तब इलेक्ट्रॉन की पोजीशन में, इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता वही आर होगी, ये हो जाएगी। भाई अपने को पता है इस प्रकार आपकी अवस्था है, ये हाइड्रोजन परमाणु मूल अवस्था, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है और ये मान ले इस फर्स्ट कक्षा की रेडियस क्या है, आर है, तो इसका मतलब ये स्थिति इसी पे डिपेंड करेगी इलेक्ट्रॉन कहाँ पर है, तो उसकी स्थिति में अनिश्चितता ये हो जाएगी। ठीक है, अब लिखेंगे इसी प्रकार हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से, इसी प्रकार हाइजेनबर्ग के सिद्धांत से इलेक्ट्रॉन के संवेग में अनिश्चितता कितनी हो जाएगी, वही फॉर्मूला है ना, इलेक्ट्रॉन के संवेग में अनिश्चितता डेल एक्स डेल पी और लगभग एच क्रॉस। अब यहाँ पर एच क्रॉस उपयोग में लिया गया, जो मैंने आपको पहले ही बताया, यहाँ पर दो नंबर नहीं लिया गया क्योंकि इसकी मूल ऊर्जा स्तर का आकलन कर रहे हैं, इसलिए अपने को इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी, ठीक है। तो यहाँ से अपन बता सकते हैं अपने पास क्या आया, डेल एक्स डेल पी बराबर एच क्रॉस, या यूँ कहे तो डेल पी बराबर कितना हो जाएगा, H cross upon del X, ठीक है। या बाद में अपन इसको लिख सकते हैं कि डेल पी बराबर H cross upon R, equation number first. भाई संवेग में जो अनिश्चितता है वो डिपेंड करेगी आपकी एच क्रॉस अपॉन आर को। इसको अपन यहीं रोक लेते हैं। चलो आइए, पता है टॉपिक आपका क्या चल रहा है, हाइड्रोजन परमाणु का energy level, ground state energy level. यहाँ तक हो गया, स्थिति में अनिश्चितता आ गई, संवेग में अनिश्चितता आ गई। अब अपने को मान कैसे रखना है इसमें आ गए ये आप, मैं इसको मिटा रहा हूँ, आगे हो जाएगा अपना, यस, अपने पास इक्वेशन आ गई डेल पी बराबर H cross upon R, equation number first, ठीक है। यहाँ तक आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना लीजिए। ओके, अब अपन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या होती है, इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी फॉर्मूला होता है P square upon two M, पढ़ रखा अपन ने पीछे, इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, P square upon two M. संवेग का मान रखिए, ये का मतलब यही हो गया संवेग में अनिश्चितता है ना, तो अपन इसको लिख सकते हैं पी स्क्वायर करेंगे तो H cross square upon two M R square, मतलब ये एक प्रकार से संवेग में अनिश्चितता है, चीज ध्यान रखना, ठीक है। फिर अपन लिखेंगे इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल एनर्जी, एक तो होगी अपने पास काइनेटिक एनर्जी, एक होगी अपने पास पोटेंशियल एनर्जी, और पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है minus K E square upon R. ये कैसा आया अपन ने, minus K E square upon R अपने पास कैसा आया, अपन ने जब बोर हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल पढ़ा था तो अपन ने उसकी पहली जो इक्वेशन थी कि इनकी जो एनर्जी है वो इस प्रकार निकलेगी। अपने को पता है हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल से कि जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो होती है minus K Z E square upon R, है ना। उन दोनों के मध्य नाभिक का आवेश जेड ई होता है, इलेक्ट्रॉन का आवेश ई, तो ई स्क्वायर और इसके मध्य। अब आपको पता है हाइड्रोजन परमाणु के लिए जेड कितना होता है, वन हो जाता है, तो अपने पास ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, minus K E square upon R. यही देखिए आप, इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गई, minus K E square upon R, ठीक है। अब अपने पास इलेक्ट्रॉन की कुल कुल ऊर्जा हो जाएगी, आते हैं इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा दोनों को जोड़ लेंगे अपन, इलेक्ट्रॉन की जो टोटल एनर्जी है ई बराबर kinetic energy plus potential energy, ठीक है। तो अपने पास ई बराबर मान आ जाएगा H cross square upon two M R square minus K E square upon R, ठीक है। इक्वेशन नंबर सेकंड बन गई भाई, उस इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी, ठीक। अब अपने को पता है, आगे अपन लिखेंगे कि चूंकि हाइड्रोजन परमाणु, आपका जो हाइड्रोजन परमाणु वो क्या है, हाइड्रोजन परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर की, हाइड्रोजन परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर की ऊर्जा न्यूनतम होती, बहुत ही कम होती, मूल ऊर्जा स्तर की ऊर्जा न्यूनतम होती है। हाइड्रोजन परमाणु के मिनिमम जो एनर्जी होती है वो क्या न्यूनतम होती है, अर्थात इस स्थिति में, अर्थात इस पोजीशन में जो आपका डी अपॉन डी आर करेंगे तो वो क्या होगा, शून्य होगा। पता है अपने को, अपने पढ़ा था ना हाइड्रोजन परमाणु का एनर्जी लेवल देखा। सबसे पहले अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक के बहुत ही पास है, यहाँ पर आपका नाभिक हो गया, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन नाभिक के बहुत पास है तो इसकी एनर्जी क्या होती है, बहुत ही कम होती। जैसे जैसे कक्षा बढ़ती जाएगी एनर्जी का मान क्या होता है, बढ़ता जाता है। माइनस अपना जीरो हुआ था हाइड्रोजन परमाणु का अपने बोर मॉडल देखा, ठीक है। तो यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि अगर कोई मान आपका बहुत कम है तो अगर आप उसकी स्थिति में परिवर्तन यानी उसका अगर आप अवकलन करना चाहो तो वो क्या होता है, जीरो होता है। मैथमेटिकल कंसेप्ट आपका बहुत अच्छे से आपको मालूम है, ठीक है। तो अपन यहाँ से लिख सकते हैं कि हाइड्रोजन परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर की ऊर्जा न्यूनतम होती है, तो अर्थात इस स्थिति में डी अपॉन डी आर क्या होगा आपका, जीरो होगा। तो समीकरण दो से क्या लिख सकते हैं अपन, डी अपॉन डी आर बराबर जीरो। चलो आइए कीजिए, आर का होगा ऊपर ले जाओगे आप तो आर की पावर माइनस टू, ठीक है, माइनस टू पावर आगे आएगी, तो अपन क्या लिख सकते हैं इसको, माइनस टू पावर आगे एच क्रॉस स्क्वायर, एच थोड़ा नीचे लिखना है इसको ना, minus two H cross square, ये पावर आगे आ गई आपकी, है ना, और आर की पावर माइनस थ्री हो जाएगी, minus two minus one minus three, तो आर नीचे आ जाएगा, तो अपने पास क्या हो जाएगा upon two M R cube, ये हो जाएगा। फिर इसी प्रकार ये आपका ऊपर जाएगा, ये जाते ही पावर माइनस आ रही, minus minus plus plus R की पावर माइनस टू हो जाएगी, तो अपन लिख सकते हैं K E square upon R square बराबर जीरो। ये होगा, देखिए आप minus two H cross square upon two M R cube और plus K E square upon R square, ठीक है। अब माइनस से एक मान आप उधर भेज दीजिए, तो अगर इस मान को आप उधर भेजोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, K E square upon R square बराबर two H cross square upon two से टू कट गया है ना आपका, तो अपने पास हो जाएगा H cross square upon M R cube, ठीक है। यहाँ से आप आर निकाल दीजिए भाई, उस हाइड्रोजन परमाणु की जो जो गोला है उसकी न्यूनतम रेडियस कितनी होती है, आर निकालेंगे तो अपने पास क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर से एक आर कट गया तो एक आर आपका इधर आ गया, तो आर बराबर आपके पास हो गया, इस आर को अपन इधर भेज दिया, H cross square upon M K E square, ये होगा आर बराबर H cross square upon M K square. और ये लगभग ए जीरो, इसको अपन सोल्व करते तो आता है zero point five three angstrom, जो आपकी बोर त्रिज्या होती है।
इसको अपन क्या बोलते हैं, बोर रेडियस। क्वेश्चन आ सकता है आपके, अभी अपन आगे करेंगे QUANTUM MECHANICS में, जब आपके स्पेक्ट्रोस्कोपी चलेगी हाइड्रोजन परमाणु के बोर त्रिज्या का आकलन कीजिए, तो हाइड्रोजन परमाणु की बोर त्रिज्या ये आती है मूल अवस्था की, आर बराबर H cross square upon M K E square. H cross square का मान भी फिक्स है, एम इलेक्ट्रॉन का मास है, के नौ इंटू दस की घात नौ मान पता आपको, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश है, इनको सबको सोल्व करेंगे तो एक पूरा एक कॉन्स्टेंट आएगा जिसको मैंने ए जीरो ए जीरो के बराबर बता दिया, और इसको अपन सोल्व करेंगे लगभग कितना आ जाता है जीरो पॉइंट फाइव थ्री एंगस्ट्रॉन। ये आपकी क्या कहलाती है, बोर त्रिज्या। ये कोई पर्टिकुलर मान नहीं है, अपन इसे यहीं देखा कि ये मान अपने पास ही आ जाएगा। तो अभी आर का जो मान आया ना, अपन इसमें यहाँ पुट करेंगे, तो इस कंडीशन में अपने पास इलेक्ट्रॉन की न्यूनतम एनर्जी प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो अपन लिखेंगे आगे इसी में आर का मान यहाँ पुट करेंगे तो अपन लिखेंगे अतः हाइड्रोजन परमाणु की मूल अवस्था की न्यूनतम ऊर्जा समीकरण दो से, ठीक है। नाउ इक्वेशन सेकंड अपन क्या लिख सकते हैं, समीकरण दो से ई मिनिमम न्यूनतम ऊर्जा निकल रही है, अब इसलिए मैं इसको क्या लिखूंगा, ई मिनिमम। ई मिनिमम बराबर ये क्या हो जाएगा आपका H cross square upon two M R square. R square की जगह मैं ऐसे क्लियर लिख सकता हूँ, देखिए आप कि एच क्रॉस की power four upon M square K square E की पावर फोर, ये सारा अपन मान लिख दिया, ठीक है। एम स्क्वायर के स्क्वायर ई की पावर फोर, जो जो भी इसका मान था वो अपन यहाँ पुट कर दिया, ठीक। फिर उसके बाद आगे आइए आप माइनस के ई स्क्वायर, ये आपका मान ऐसे कैसे, और इस आर की जगह अपन क्या लिख देंगे, H cross square upon M K E square, ठीक है। ये मान अपन ने रख दिया। अब जो करता है उसको अपन काटते हैं, जो कट रहा है उसको आप काट दीजिए, तो अपने पास आ जाएगा इधर तो ये एच क्रॉस स्क्वायर से एच क्रॉस स्क्वायर कट गया, ठीक है, और एक एम से आपका एक एम कट गया, तो ऊपर अपने पास मान चला गया M K square E four, M K square E four, ये मान आपका ऊपर चला जाएगा और नीचे क्या बच जाएगा, नीचे बच जाएगा two H cross square, M K square E four upon नीचे क्या बच गया टू एच क्रॉस स्क्वायर, और इधर से देखिए आप minus M K square upon E four, M K square upon E four upon क्या चल रहा है एच क्रॉस स्क्वायर। अब आप देखिए ध्यान से, इस टू को आप ऐसे अलग से लिख दीजिए वन अपॉन टू, इस टू को अपन ने कैसे लिख दिया बाहर वन अपॉन टू। यहाँ पर क्या है M K square E four upon H cross square, ये मान भी देखिए आप M K square E four upon H cross square, इसके आगे कोफिशिएंट कितना है वन है, इसका मतलब वन में से आधा गया तो कितना बच गया आपके पास, आधा बचेगा भाई, एक में से अपन आधा घटाते तो आधा बच गया। और यहाँ पर देखिए ये मान आपका माइनस में, बड़ा कौन है माइनस वाला है, तो फाइनली अपने पास जो मिनिमम एनर्जी आएगी हाइड्रोजन परमाणु की वो हो जाएगी ई मिनिमम बराबर minus one upon two M K square E four upon H cross square. ठीक है, देखो पॉइंट टू पॉइंट अपन सोल्व कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है ना, लाइन टू लाइन अपन लिखते जा रहे हैं। अब अपने पास एम के ई इन सभी का मान है तो आप रखिए, जब अपन इनके मान पुट करेंगे तो अपने पास क्या हो जाएगा, जो न्यूनतम एनर्जी है ई मिनिमम बराबर, चलो आइए रखिए माइनस वन अपॉइंट टू, थोड़ा इधर लिखते हैं अपन इसका, है ना, क्योंकि अपने पास स्पेस कम है। ई मिनिमम बराबर minus one upon two, M का मान होता है nine point one into ten to power minus thirty one जो इसका, ठीक है, और फिर होता है के होता है नौ इंटू दस की घात नौ का square into E four, E four का मान होता है one point six into ten to power minus nineteen, इसकी पावर फोर, टू नीचे आ जाएगा अपॉन टू, और एच क्रॉस स्क्वायर का मान कितना होता है, एच क्रॉस स्क्वायर का मान होता है one point zero five four into ten to power minus thirty four, और इसका क्या चल रहा है स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर कर लिया, ठीक है, ये ध्यान रखना, आगे इसका माइनस भी चल रहा है। ई मिनिमम बराबर माइनस, क्योंकि एनर्जी बहुत न्यूनतम होती है तो न्यूनतम एनर्जी आपकी माइनस में आएगी, ठीक है। तो अपने पास इसको जब सोल्व करोगे आप तो आपके पास आ जाएगा ई मिनिमम बराबर minus two point one seven four into ten to power minus eighteen joule. ये जूल में आ रहा है, जूल को जब आप इलेक्ट्रोवोल्ट में करोगे तो आपको पता है ये डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो जैसे आप इसको इलेक्ट्रोवोल्ट में कन्वर्ट करोगे तो ई मिनिमम बराबर minus two point one seven four into ten to power minus eighteen, ये डिवाइड हो जाएगा आपका one point six into ten to power minus nineteen joule electrovolt, ठीक है। तो फाइनली हाइड्रोजन परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर की ऊर्जा होती है वो कितनी होती है, माइनस तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रोवोल्ट। यही होती है, मैंने आपको पहले ही बताया। और इस टॉपिक को अपन ने कैसे सोल्व कर दिया, अनिश्चितता सिद्धांत का ध्यान रखते हुए अपन ने इस टॉपिक को सोल्व कर लिया। बस स्टेप बाय स्टेप आपके सामने हर चीज़ कंप्लीट है। किस प्रकार अपन ने सबसे पहले स्थिति बताई, फिर अपन ने संवेग में अनिश्चितता बताई, फिर अपन ने उसकी एनर्जी निकाल ली, न्यूनतम एनर्जी। तो आज अपन ने जो दो पढ़े, तीसरा एक दो और इसके अनुप्रयोग कंप्लीट जो अपन अगली क्लास में देखेंगे। तो आज का जो आपके दोनों टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज का आपका जो क्वेश्चन हो जाएगा वो ऐसे हो जाएगा कि अनिश्चितता सिद्धांत का उपयोग करते हुए बताइए कि क्वेश्चन कैसे लिखेंगे अपन। अनिश्चितता सिद्धांत का, अनिश्चितता सिद्धांत का उपयोग करते हुए बताइए कि, उपयोग करते हुए निम्न मान बताइए, निम्न मान बताइए, ठीक है। अनिश्चितता सिद्धांत का अनुपयोग। पहला क्या हो जाएगा आपका, नाभिक में इलेक्ट्रॉन का अनस्तित्व, नाभिक में इलेक्ट्रॉन का अनअस्तित्व, मतलब उनका कोई पर्टिकुलर अस्तित्व नहीं होता है ना, नॉन एग्जिस्टेंस, ठीक है। और सेकंड आपको करना है हाइड्रोजन परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर का आकलन, के ग्राउंड स्टेट एनर्जी लेवल, मूल ऊर्जा स्तर का आकलन। दोनों उपयोग पढ़ लिए और दोनों उपयोग के मैंने आपको क्वेश्चन लिखा दिया, ठीक है। तीसरा और, और अनुप्रयोग है जिसको अपन अगली वाली क्लास में देखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको हर एक चीज़ अच्छे से क्लियर से खोल के लिखाई है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हो, अगर कोई भी दिक्कत है तो आप मेरे को कमेंट्स कर सकते हो या पूछ सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। घर पर अच्छे से रहिए, बने रहिए और अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।